आज हम यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं Revenge लेने के लिए। कितनी अच्छी बात है। और बहुत सारे पार्टिसिपेंट्स बोल रहे हैं हाँ हम Revenge लेना चाहते हैं। सो, आप में से क्या आप लोगों को ऐसा लग रहा है कि आ, नहीं मैं एक अच्छी इंसान हूँ? कितने लोगों को ऐसा लगता है कि मैं एक अच्छी इंसान हूँ? मैं मीन्स not Cheryl, आप पर्सनली अपने पर्सनल लेवल पे आप लोगों को क्या लगता है, क्या आप एक अच्छे इंसान हैं? अगर आप एक अच्छे इंसान हैं तो प्लीज़ कहिए हाँ मैं अच्छी इंसान हूँ। आप मुझे फ्लावर्स भेजें या खुद को फ्लावर्स भेजें, खुद को हार्ट भेजें। देखिए आप मुझे रिस्पॉन्ड करें with flowers and heart this time. It is not for me, it is for yourself. अपने लिए फ्लावर्स भेजें प्लीज़, जल्दी जल्दी फ्लावर्स भेजें अपने लिए। Very nice, yes very nice. Urmi ji बोले हाँ जी हाँ जी, वेरी नाइस। वंदना श्रीवास्तव जी Aatma Namaste, very nice. Neelam Shah ji Aatma Namaste, very nice. Anila ji बोल रहे हैं यस यस, बहुत सारे फ्लावर्स भेजे हैं अनिला जी ने खुद को। She is saying that I am really a nice person. तो फिर, तो फिर Revenge का भाव कैसे, हम्म, कैसे आया Revenge का भाव? अगर आप एक अच्छे इंसान हैं, कहाँ से आया Revenge? कहाँ से आया Revenge? Thank you. कहाँ से आया Revenge? Revenge इसीलिए आया, सबसे पहले तो आप खुद को कॉन्ग्रेचुलेट कर लीजिए। अगर आप Godslove के ये सेशन में हैं, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप ऐसे ही नहीं आए हैं यहाँ पर। ये आपका एक स्पिरिचुअल अटेनमेंट है, एक अच्छा लेवल है जिसकी वजह से आप ऐसे प्लेटफॉर्म पे आए हैं जहाँ पर हम Revenge लेना सिखाएँगे, है ना?
सबसे पहले तो हमने देख लिया, हम रियलाइज़ किया कि हम अच्छे इंसान हैं, राइट? और फिर मैंने आपको पूछा कि कहाँ से आया Revenge, तो डॉक्टर स्वामी कह रही हैं from those who did us harm, हमारे साथ जिसने बुरा व्यवहार किया। कहीं पर भी जाते हैं लोग ऐसे ही इंसल्ट कर लेते हैं, क्यों? बस आदत है। लोग क्या कहेंगे, वो जो लोग हैं जब कहने पे आते हैं तो बहुत बुरा व्यवहार करते हैं। तुम कितनी पतली हो गई हो, तुम कितनी मोटी हो गई हो, अरे अभी तक प्रेग्नेंट नहीं हुई हो, अरे अभी तक नौकरी नहीं लगी है, अरे तुम कर क्या रहे हो, पढ़ाई के साथ साथ क्या कर रहे हो, अरे ये तो ठीक है पर और क्या कर रहे हो। ये सब जो व्यवहार है वो ज़रूरी नहीं है उनको बताना या उनको बोलना, इससे भी ज़्यादा इंसल्ट कर लेते हैं। कभी-कभी टीचर्स भी बहुत मिसबिहेव करते हैं, गुरु भी बहुत ज़्यादा मिसबिहेव कर लेते हैं। Revenge comes from unable to forgive ourselves. Uh, doctor Tanmay please मुझे इसके ऊपर थोड़ा विवरण दीजिए, डिटेल्स दीजिए, क्योंकि I don't understand what you mean by, uh, अगर मैं खुद को फॉरगिव नहीं कर सकती हूँ तो Revenge कैसे आया? अगर मैं खुद को फॉरगिव नहीं कर सकती हूँ तो मुझे खुद, खुद को मैं गिल्टी फील करूँगी, मैं रिग्रेट फील करूँगी खुद से। Revenge, um, आप प्लीज़ मुझे थोड़ा समझाएँ। खैर, सो ये जो Revenge का भाव है वो एक बार इंसल्ट, दो बार इंसल्ट, तीन बार इंसल्ट से नहीं आया है, और वो ऐसे लोगों से भी नहीं आया जो बहुत दूर दराज है, हमारे लाइफ में कोई इंपॉर्टेंस नहीं रखते हैं। हाँ, ये Revenge का भाव हमारे अंदर बहुत ही नज़दीक की फैमिली मेंबर्स ने मिसबिहेव किया, एक बार, दो बार, दस बार, वहाँ से आया है। सो सबसे पहले तो आप खुद को कॉन्ग्रेचुलेट करें अगर आप यहाँ पर ये वीडियो देख रहे हैं, Revenge का वीडियो। अब हम सीखेंगे how to take Revenge, है ना? किससे Revenge लेंगे? एवरीबडी जिसों, जिनने, जिन्होंने हमें परेशान किया, प्रताड़ना दी और बहुत अल-, अलग लेवल पे, विद गॉड्स ग्रेस हम ऐसे लोग हैं जो नॉर्मल लेवल पे हमारे साथ नॉर्मल बुरा हुआ है। नॉर्मल मीन्स लोगों ने इंसल्ट कर दिया, आ, ए, हमारी मजबूरी का फ़ायदा उठाया, you know, but हमारे साथ क्रूअल्टी, क्रूरता विद गॉड्स ग्रेस नहीं हुई है। पर मान लेते हैं कि कभी पास्ट में हमारे साथ बहुत ज़्यादा ही बुरा हो गया, क्रूरता हो गई, तो हम क्या करेंगे? हम Revenge लेंगे। Revenge का first step, I already to learn how to take revenge. जितने भी लोग कहते हैं यस लिखे, यस यस यस, या फिर बोलिए हैंड जेस्चर बताइए, या फिर रेडी uh, लिखिए, जो आपको अच्छा लगे लिखें। यस, अर्चना जी कहते हैं yes I am ready, right. तो अब हम सीखने वाले हैं how to take Revenge. लोग लोग <laughs> say yes I am ready, we are ready. Yes, so Tanmay ji कहते हैं when we are bullied by others. Yes, yes, people are ready. Yes, people are ready. Yes, people are ready to take revenge. So number one step, revenge is a process. एक सेकेंड में हम Revenge में मैक्सिमम क्या करेंगे, किसी को धक्का मार देंगे। छोटी छोटी बातें, छोटे छोटे बच्चों की तरह हम बिहेव नहीं करते। We are spiritually matured people, yeah so we will do everything like it has to be done in a process. हम स्पिरिचुअली बहुत ही मैच्योर्ड लोग हैं और हम ऐसे किसी को धक्का दे दिया, किसी को पैर में ऐसे you know वो कर दिया कि कोई गिर गया, ये सब छोटे बच्चों वाले काम हम नहीं करते Revenge के लिए। हम रियल Revenge करेंगे, हम रियल Revenge लेंगे। तो सबसे पहला स्टेप क्या है ऑफ Revenge? सबसे पहला स्टेप है खुद के खुद के साथ कंप्लीट होना, एब्सोल्यूट होना, तन मन धन से शांत हो जाना। पेशेंस। पेशेंस का मतलब धैर्य। मान लेते हैं हमारे साथ जो जो जिन्होंने कहा, एक बार नहीं, दो बार नहीं, कई बार, और अब हमें दर्द होने लगा है कि ये क्या है, ये पहले तो मैंने इग्नोर किया, अब ज़्यादा ही हो रहा है। और ये जो इंसल्ट है या मिसबिहेवियर है या जो भी मिसट्रीट है, वो जब हमारे दिमाग में घर कर जाता है तो that is the right time to start to do this process. ये पहला स्टेप करें और सबसे पहले शांत हो जाएं। बी पेशेंट, धैर्य, क्योंकि हमें यहाँ पर ये नहीं कहना है कि हम भगवान को बोलेंगे भगवान आप देख लो, भगवान के लाठी में आवाज़ नहीं होती। हम, हम, हम सक्षम हैं खुद का Revenge लेने के लिए। क्या आप लोग सक्षम हैं खुद का Revenge लेने के लिए? Say yes. Yes. तो सबसे पहले हो जाएंगे हम शांत और हम पेशेंस पेशेंस प्रैक्टिस करेंगे। पेशेंस का प्रैक्टिस मीन्स हम धैर्य से काम लेंगे। फिर हम खुद को प्रश्न पूछेंगे, क्या मैं फिजिकली फिट हूँ Revenge लेने के लिए? क्या पूछेंगे? पूछिए खुद से। सबसे पहले तो हम प्रैक्टिस कर रहे हैं। आप एक दो तीन चार जितने भी आपके लाइफ में जिनसे आपको, जिन्होंने आपके साथ मिसबिहेव किया, सबको लाइन में खड़ा कर दीजिए, ठीक है, जैसे हम करते हैं। और याद करिए कि उन्होंने आपके साथ क्या-क्या मिसबिहेवियर किया था और अपने मन में गुस्सा लाइए। क्या लाना है? गुस्सा। Are you angry? Ask yourself, am I angry? Am I angry? Am I angry? लेके आइए पहले गुस्सा, ठीक? जितने, जितने भी लोगों के मन में अब गुस्सा आ गया है, Revenge लेना है कि मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी, मुझे पढ़ने नहीं दिया, मेरे साथ दुर्व्यवहार किया, मेरे साथ बायस थे आप। बायस का मतलब इनजस्टिस किया, किसी और को आगे बढ़ा दिया और मुझे रोक लिया। मुझे एक अच्छा Revenge लेने वाले लोग अच्छे लगते हैं। मुझे चाय नहीं दी, मुझे पानी नहीं दिया, ऐसे छोटी-छोटी बातें नहीं चाहिए। फाइंड समथिंग स्ट्रॉन्ग, ठीक है? क्या आपको मिला? जितने लोगों को मिला एक अच्छा Reason for revenge, बोलिए यस या फिर अपना हाथ ऊपर करें। हम शादी करके गए और वहाँ पर हमें बहू की तरह बिहेव नहीं, हमारे साथ मिसबिहेव किया, जैसे हम मेड सर्वेंट्स हैं, बहू नहीं है। Yes, this, this calls for revenge, है ना। इसके लिए हमें Revenge लेना बनता है। वेरी नाइस। गुस्सा आ रहा है बहुत सारे, अर्चना जी को भी बहुत गुस्सा आ रहा है। इतनी सौम्य लेडी, माँ गौरी जैसी दिखने वाली, अब माँ काली के रूप में आ रही है। यस यस यस, और ये ज़रूरी है, है ना। सो, अब अपने मन में लोगों को रख लिया सामने और आप पूछिए खुद को, क्या मैं फिजिकली सक्षम हूँ? Am I fit physically? कितने लोग को लगता है नहीं, I am not fit physically? कितने लोगों को लगता है कि नहीं, मेरी उम्र है 25, 35, 45 और because मैंने स्ट्रेस ले लिया, ओवर थिंकिंग कर लिया, इन्होंने मेरे साथ ऐसे कैसे बिहेव किया, मैं क्यों, वाई मी? तो आप अगर अपना चेहरा देखेंगे, अगर बुढ़ा लग रहा है, अगर आपको लग रहा है कि मैं ब्यूटीफुल नहीं हूँ, तो सबसे first thing what you do, exercise. Be physically fit. I don't care, I don't care आप पतले हैं, मोटे हैं, नाटे हैं, छोटे हैं, मेरे पास टाइम नहीं है, मेरे पास पैसा नहीं है। I don't care, I want you to take revenge. First step is to say कि हाँ मैं ही Revenge लूँगी, मुझे भगवान के ऊपर इतने काम है, भगवान के लिए, भगवान के पास इतने काम है और काम मैं देना नहीं चाहती हूँ, मेरा Revenge मैं खुद लूँगी। तो सबसे फर्स्ट स्टेप is धैर्य, सेकेंड स्टेप is physically fit. कितने लोग फील कर रहे हैं ये, आर यू फिजिकली फिट? नहीं तो we will now plan to become physically fit. क्या आपको ओवर थिंकिंग हो रहा है? क्या आप मेंटली फिट हैं? क्या आपके विचार आपके कंट्रोल में है? क्या आपके इमोशंस आपके कंट्रोल में है? क्या आप शांति से बैठ के एक कप चाय पी सकते हैं बिना डिस्टर्ब हुए बेवकूफ़ लोगों से? नहीं तो now we practice to be mentally fit, to be emotionally fit. What do you do? Mentally fit, emotionally fit.
So Neelam Shah ji, ask yourself, am I physically fit? No. तो आप अपना एक प्लान ऑफ एक्शन करो कि नहीं, मुझे Revenge लेना है। याद रखो, सुबह शाम जैसे अपना चेहरा देखो मिरर में, आपको याद करना है मुझे Revenge लेना है। अगर सो रहे हो तो उठ जाओ, स्केड्यूल बनाओ और एक ही चीज का रटन, मुझे लेना है Revenge। All the time in your mind, I am, I will take revenge. Want to नहीं, want to नहीं, I will. मुझे, मैं Revenge ले रही हूं। तो कैसे Revenge लेंगे? क्या हम युद्ध में जा रहे हैं और हमें कुछ, हम, हम पारंग ही नहीं है, पारंग मीन्स टैलेंटेड नहीं है, हमारे पास कोई वेपन्स नहीं आते, हमारा बॉडी इतना चूचू, इतना वीक, उठते हैं घुटने दर्द हो रहे हैं, सर दर्द हो रहा है, पता नहीं क्या क्या हो रहा है। क्या लग रहा है ये युद्ध में आप जीतेंगे या हारेंगे अगर आपका बॉडी फिट नहीं है, अगर आप माइंड से फिट नहीं है, अगर आप इमोशनली फिट नहीं है? क्या लगता है ये तीन आपके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट शस्त्र है, अगर ये वीक है, इस इनमें कमी है, कमजोरी है, तो क्या लगता है आप जीतेंगे या आप हारेंगे? डॉक्टर तन्मय बताएं, are you physically fit, emotionally fit, mentally fit? और नहीं है अगर इमोशनली, फिजिकली, मेंटली फिट, तो क्या हम Revenge ले पाएंगे? यस और नो? Yes, defeat. तो क्या अर्चना जी कह रही है इट इज अ डिफीट, हम हार जाएंगे। क्या आपको हारना है? पूछिए खुद से। ये लोग जो हंस रहे हैं, हंस रहे हैं क्या? कितने लोग देख रहे हैं उन लोगों को हंसते हुए जिन्होंने आपका इंसल्ट किया, आपको बहुत ज्यादा प्रताड़ना दी। कितने लोग देख रहे हैं हंसते हुए? अपना हंसता हुआ चेहरा भे-, भेजो, खुद को कटुता से गुजारो। Feel the pain, feel the pain. Emoji मुझे भेजिए हंसते हुए, इन लोगों के चेहरे हंसते हुए। क्यों? क्योंकि आप हार गए हो।
हंसते हुए चेहरे भेजिए जिसमें आपके ऊपर हास्य हो रहा है। जो लोग ने आपको इंसल्ट का किया कि अरे तू तो अनसक्सेसफुल है, हवा में तो बहुत उड़ रहे थे, बहुत ज्यादा हवा में उड़ रहे थे, पचास साल के हो गए अभी तक कुछ नहीं हुआ, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, गुड। क्या आपको चुभ रहा है? दिल में चुभ रहा है जब ये लोग हंस रहे हैं आपके सामने, आंखों में आंखें डाल के? क्या उनकी आंखें, उनकी हंसी क्या आपको चुभ रही है? चुभ रही है तो बोले हाँ मुझे गुस्सा आ रहा है, यस गेम ओवर। लाल फेस भेजिए कि मुझे गुस्सा आ रहा है, मैं Revenge लूंगी। और इसके लिए खुद से प्रॉमिस करें जो मुझे करने की जरूरत पड़ेगी, जो भी मुझे करने की जरूरत पड़ेगी Revenge के लिए, मैं वो करूंगी। Doctor Somi, promise yourself physically, emotionally, mentally, I am going to be fit. I am going to be smart. I am going to be strong. I am going to be patient. I am going to love myself. I am going to be superpower and I am going to defeat, destroy. फिर से हमारा गोल क्या है? जो हमारे एनिमीज हैं, जो आपके सामने सब चेहरे हंसते हुए, उनको करना क्या है? Destroy. We are going to destroy our enemy. फिर से सुनिए, क्या करने वाले हैं हम? हमारे एनिमी को डिस्ट्रॉय करने वाले हैं। हम क्या सोचते हैं? ओ, इसका मतलब हम उनको पॉलिटिक्स खेलेंगे, हम उनके साथ पॉलिटिक्स खेलेंगे। जब आए वो मेरे सामने, दो चार हम भी गालियां दे देंगे। जब आए मेरे सामने तो हम भी दो चार बार मिसबिहेव कर लेंगे। छोटे बच्चों वाले गेम नहीं खेलते हम।
हम क्या करते हैं? डिस्ट्रॉय करते हैं। इस तरह से डिस्ट्रॉय करते हैं कि फ्यूचर में जब हम देखें तब हमें क्या दिखे। अनिला जी कह रही हैं, I am going to be fit physically, mentally, emotionally strong. Very nice. Doctor Mandal कह रहे हैं, आ, yes, I will destroy, I will defeat this situation, this situation is my enemy. Very right, very nice. किस तरह से डिस्ट्रॉय करेंगे? Emotionally, mentally, physically, financially. आज के बाद एक ही दिमाग में होना चाहिए, Revenge, Revenge, Revenge. और इस Revenge का रास्ता एक ही है, खुद को हर प्रकार से, हर लेवल से सक्षम करना। जब हम देखते हैं वॉर के बाद जो छावनी होती है, है ना, वॉर फील्ड, बैटल फील्ड होता है, तो क्या दिख रहे हैं आप, क्या देख रहे हैं? इधर उधर कटे हुए गिरे हुए शव नहीं। क्या देख रहे हैं आप जब आप विजुअलाइज कर रहे हैं आज से 10 साल बाद, 5 साल बाद, 2 साल बाद क्या होगा? क्योंकि मैंने तो Revenge लेना ठान लिया है, एक एक स्टेप में आगे बढ़ूँगी। Financially free, emotionally strong, mentally equipped. Equipped का मतलब सक्षम, हर चीज का ज्ञान होना, छोटे-छोटे लोगों से आगे बढ़ना, स्पिरिचुअली स्ट्रांग, कोई मुझे हिला ना सके। और जब 2 साल के बाद आप देखेंगे आपके सामने कहाँ गए वो चेहरे, क्या देखेंगे आप? अभी से विजुअलाइज करो कि मैं क्या देखना चाहता हूँ, मैं Revenge के बाद क्या नज़ारा देखना चाहती हूँ। क्या देखेंगे आप, आपके सामने क्या दिख रहा है?
ग्रीन ग्रास, हरा भरा मैदान, शांति, प्रेम, कुछ नहीं, मत, मस्त शांति, एकदम परम शांति। एक खून का कतरा नहीं बहाया हमने। हम इतने बड़े हो गए, हम इतने विराट हो गए, हम इतने प्रचंड हो गए कि हमारे सामने सिर्फ और सिर्फ हैप्पीनेस, अबंडेंस, बहुतायत, लव, शांति, एकदम शांति। और कहाँ गए आपके दुश्मन? कहाँ गए आपके वो लोग जो आपके ऊपर हंस रहे थे? कहाँ, क्या हुआ उनका? तो उसका आंसर ये है कि उन्होंने जो आपकी तरफ नेगेटिविटी एनर्जी, नेगेटिव एनर्जी जो भेजी थी, हमने वो नेगेटिव एनर्जी पकड़ के उसमें से पूरा पावर ले लिया और पूरा पावर हमने खुद की लाइफ में डाला। अब जो हमारे दुश्मन थे, जो हमें इंसल्ट कर रहे थे, उन्हीं की एनर्जी से हमने उन्हीं को खत्म कर दिया। इतने विराट हो गए, इतने प्रचंड हो गए कि वो जो हंसते हुए चेहरे थे वो निम्न हो गए, वो सूक्ष्म हो गए, वो डिस्ट्रॉय हो गए। अब वो देखते हैं आपको ऐसे देखेंगे, ऐसे देखेंगे, ऐसे देखेंगे। कितने लोग चाहते हैं Revenge लेना अब? क्या आपको शांति की अनुभूति हो रही है? क्या आप Revenge लेने के लिए रेडी हैं? अगर यस, तो खुद को फिर से फ्लावर्स भेजिए। और क्या आपको ये Revenge अच्छा लगा? फ्लावर्स भेजिए खुद को। रास्ता आसान नहीं है, बहुत ज्यादा कठिन है। और ऐसा ये Revenge है जो सबकी बोलती बंद कर देंगे, सबकी। कैसे? हम प्रूव करेंगे कि मैं एम्पावर्ड हूँ। Very nice, very nice. क्या आपके मन में शांति का अनुभूति हो रही है? परम शांति। आज के बाद प्रॉमिस करें खुद से, मुझे एम्पावर्ड होना है, फ्यूचर नहीं। मैं ये रास्ता Revenge का लूंगी। हर दर्द को मैं याद रखूंगी, याद रखूंगा, जिससे मैं अपनी जिंदगी में आगे बढ़ पाऊं, आगे प्रोपेल हो पाऊं। हम साइकिल नहीं है, हम वो सैटेलाइट है, वो रॉकेट है, वो मार्स पे जाने वाला जहाज है जो छोटे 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 खेल खेलता ही नहीं। हम टीवी सीरियल में नहीं मानते, हम अपने आप को उस लेवल पे ले जाएंगे जहां पे हमारी दुश्मन खत्म हो जाए और कोई भी दुश्मनी करने से पहले दस बार सोचे कि क्या पॉसिबल है इनका, इनके बारे में छोटी-छोटी बातें करना। और इससे भी आगे, वही लोग जो आपके ऊपर हंस रहे थे, आपका इंसल्ट कर रहे थे, वो अपने रिलेटिव्स और अपने फैमिली और अपने फ्रेंड्स को क्या बोलेंगे पता है? ये मेरी बहू है, ये, ये मेरी बहू है। प्राउड फील करेंगे, ये मेरे भाई साहब हैं, आपको पता है ये, ये मेरे घर पे आते थे। क्या किया हमने? Revenge. इससे ज्यादा अच्छा Revenge कोई नहीं हो सकता। कोई प्रश्न है तो पूछे। और आज रात को सोने से पहले Revenge दिमाग में लेके सोए। और ये जो एनर्जी है, गुस्सा है, उसे चैनलाइज करना है। क्या करना है? चैनलाइज। चैनलाइज इस तरह से करें ताकि वो हम अपने बेनिफिट के लिए अपने हिसाब से उसे चेंज कर पाए। प्लान ऑफ एक्शन होना चाहिए हर एक लेवल पे।
मैंने आपको पूरा प्रोसेस बता दिया। अभी यहाँ पर आप आके इनर पीस फील कर रहे हैं, पर आपको पहले Revenge लेना पड़ेगा, फिर पूरा स्पेक्ट्रम, पूरा जो रास्ता है वो तय करना पड़ेगा और फिर यहाँ पर आएंगे। अब यहाँ पर आकर मेंटली इमोशनली शांत मत हो जाइए। अब तो पिक्चर अभी बाकी है और पिक्चर अभी शुरुआत भी नहीं हुई। मुझे गुस्सा नहीं आता रीना जी, रॉन्ग एटीट्यूड। गुस्सा लाइए, याद रखिए कि मुझे Revenge लेना है और ऐसा गुस्सा लाइए। गुस्सा क्या है? गुस्सा सबसे पावरफुल एनर्जी है। Revenge क्या है? Revenge पावरफुल एनर्जी है। अगर हमारे पास एनर्जी होगी तो हम फास्ट भागेंगे। साइकिल को एनर्जी की जरूरत नहीं पड़ती, और साइकिल कहाँ तक प-, भागती है? साइकिल भागती भी नहीं। अगर आप चाहें, अगर आपको रेस में नंबर वन करना है तो फॉर्मूला वन की कार्ड्स चाहिए आपको। आपको वो कार बनानी पड़ेगी, सक्षमता बनानी पड़ेगी, आपको सक्षम होना पड़ेगा, आपको अपनी लाइफ सेट करनी पड़ेगी, आपको अच्छी तरह से Revenge लेना पड़ेगा। मेरे सपने हैं, सपने देखना अच्छी बात है, चलो चद्दर ओढ़ के सो जाओ, तो प्लीज़ आप अपने कच-, अपने आप को कचरे के डब्बे में फेंक दो। और I am very sure कल परसों तरसों नरसों फिर से आपके साथ वही होगा, क्योंकि आपको अभी भी लेसन लर्न नहीं करना है, सीखना नहीं है कुछ। अगर गुस्सा नहीं भी आ रहा है तो भी स्ट्रेटेजाइज करो कि कल उठ के मुझे जब लोग देखे तो ऐसे ना देखे, ऐसे देखे। कैसे देखे? ऐसे देखे। मेरे, मेरे इंसल्ट करने का ना सोचे, मुझे इंसल्ट करने का ना सोचे, वो मेरे सामने जब देखे तो उनकी नजरें उठनी चाहिए।
Ma'am, sometimes it, it becomes uncontrollable and uncomfortable. How do we neutralize this situation? Because anger also an emotion. Very nice. Very nice question, Doctor Somi. कि कभी-कभी हम इतने ज़्यादा दुखी हो जाते हैं और हम अनकंट्रोलेबल एंड अनकंफर्टेबल हो जाते हैं, और किस तरह से हम हमारा गुस्सा कंट्रोल में लाएं। सबसे पहले तो ये अंडरस्टैंडिंग, ये, ये सोच कि हमें कंट्रोल में लाना है गुस्सा, ये गलत है। हाँ, हमें गुस्सा बाहर व-, वेस्ट नहीं करना है, व्यर्थ नहीं करना है। लोगों को दो गालियां दे दी, लोगों के साथ मस्ती कर ली, उसका इंसल्ट कर दिया, नहीं नहीं नहीं, छोटे बच्चे नहीं हैं हम। हमें गुस्से का करना क्या है? गुस्से को संभाल के रखना है। एनर्जी है वो, इतनी अच्छी प्रचंड पावरफुल एनर्जी, सबसे बेस्ट फ्यूल। आप लोगों को पता है साइकिल में फ्यूल नहीं लगता, और आप लोगों को पता है जेट फाइटर्स जो होते हैं उसमें सर्वश्रेष्ठ फ्यूल लगता है, मतलब बेस्ट में बेस्ट ईंधन। और जितना ज़्यादा गुस्सा, जितना ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन, जित-, जितना ज़्यादा इंसल्ट, जितना ज़्यादा गुस्सा, Revenge, उतना अच्छा फ्यूल, उतना अच्छा ईंधन। क्या करेंगे ईंधन के साथ? हम जाएंगे उतने ही दूर, एक शहर से दूसरे शहर नहीं जाएंगे, हम जाएंगे आउट ऑफ this world. ऐसा बड़ा स्ट्रांग पावरफुल इंसान हम बन के दिखाएंगे जिसको कोई छू ना सके। तो डॉक्टर मंडल, जब आपके पास गुस्सा हो उसे न्यूट्रलाइज नहीं करना है, गुस्से को शांत नहीं करना है, गुस्से को नकारना नहीं है कि अरे गुस्सा नहीं होना चाहिए, टॉलरेट नहीं करना है। तो करना क्या है? हमें लाना है एक प्लान ऑफ एक्शन। मान लेती हूँ मुझे मेरी नौकरी पसंद नहीं है, मेरा बॉस हमेशा मेरे ऊपर डांस करता रहता है, परेशान करता रहता है। डज not mean कि मैं कल के कल नौकरी छोड़ के चली जाऊं, ये तो बेवकूफ़ियाँ हो गई। डज not mean कि मैं पॉलिटिक्स करूं और उस बंदे के साथ मिसबिहेव करूं, ये तो बेवकूफ़ी छोटे बच्चों वाली बात हो गई। क्योंकि अगर मैं छोटे-छोटे खेल खेलूंगी तो मैं कभी बड़ा नहीं बन पाऊंगी। मैं आपको लिख के दे देती हूँ। टीवी सीरियल में रहने वाली औरतें हैं, सॉरी, टीवी सीरियल में रहने वाली एक्ट्रेसेस जो हैं या जो सास बहू की सीरियल के अंदर खेलती रहती है, खेलती रहती है, वो कभी भी बिजनेस वुमन टीवी सीरियल में तो नहीं बनती हुई दिखती। वही लैपटॉप धो देती है, वही मोबाइल के साथ मस्ती कर लेती है। क्या हम बेवकूफ़ हैं?
हम क्या हैं? हम प्रचंड हैं। तो अगर गुस्सा आया, अगर हमारे साथ मिसबिहेव हुआ, तो the first thing you do is शांति। शांत हो जाइए। और शांत होने के बाद प्लान ऑफ एक्शन, एक प्लान लेके आइए। सबसे पहले खुद को सक्षम करें, फिर पढ़ाई करें। मैंने तो ट्वेल्थ दे दिया, मैंने तो ग्रेजुएशन कर ली, अब किस चीज़ की पढ़ाई? वही पढ़ाई जिससे हम बॉस के भी बॉस बनेंगे। कभी पढ़ाई रुकती नहीं है। अगर पढ़ाई रुक गई तो समझ लो कि हमारा ग्रोथ रुक गया, हम मर ही गए। तो बॉस हमें परेशान कर रहा है, कोई चीज़ें हमें कुछ, अरे पर मैं हर बार एग्जाम देती हूँ, फेल हो जाती हूँ, वही तो प्रश्न है। टाइम पास क्यों कर रहे हैं? क्योंकि आपको ईंधन की कमी पड़ रही है। ऐसे पढ़ाई करें, ऐसी अच्छी तरह से एग्जाम दें, इस तरह से एम्पावर्ड हो जाएं कि कभी फेल ही ना हो। एग्जाम छोटी-छोटी चीजें होती है, एग्जाम जैसा कुछ होता ही नहीं। It is just कि आप क्या रियल में खुद के साथ सीरियस हैं या टाइम पास कर रहे हैं। सिर्फ यही सो, यही एक रीज़न है एग्ज़ाम देने का। वो सिर्फ चेक कर रहे हैं कि क्या मैडम टाइम पास कर रही है या मैडम सीरियस है, क्या ये कैंडिडेट टाइम पास कर रहा है या सीरियस है। बस उतना ही मापदंड चाहिए, इसीलिए एग्जाम्स होती है। अगर आप सीरियस हैं तो आप पास होगे ही। एग्जाम दें, पास हो जाएं और बहुत ज़्यादा स्ट्रांग मेहनत करें। नहीं तो अगर नहीं करनी ना तो इंसल्ट, इंसल्ट के लिए रेडी रहे और मत बुरा लगाइए। वैसे भी जो डोर मैट होता है उसके ऊपर हम सब पैर पोंछ ही लेते हैं, है ना। साइकिल को हम एक्सरसाइज मशीन की तरह ही यूज़ कर लेते हैं, don't worry. पर अगर आपको रॉकेट बनना है, अगर आपको जेट प्लेन बनना है, अगर आपको एक अलग लेवल पे जाना है, तो मेहनत करना अनिवार्य है। खुद के ऊपर ध्यान देना इम्पोर्टेंट है। खुद को सक्षम करना, तराशना, आगे बढ़ाना, मोर एंड मोर, अ, शार्प करना, मेडिक, मेंटली, इमोशनली, फिजिकली, हर एक क्षेत्र में ये आपका Revenge है।
गुड। गुस्से को शांत मत करो, ये सबसे बड़ी बेवकूफ़ी है। गुस्से को व्यर्थ मत करो, इसको उसको किसको दे दिया, नहीं नहीं, ये तो सोने से भी पावरफुल है। क्या आप लोगों को पता है जो फ्यूल है, पेट्रोल है, डीजल है, जो क्रूड ऑयल है, उसे ब्लैक सोना कहा गया है, सोने से भी आगे। क्यों? क्योंकि वो पावर है। कोई questions? Turbo anger, channelizing my anger to our growth 100%। और हर बार याद रखो, याद रखो, याद रखो, मिरर में देखो, याद रखो, Revenge, Revenge, Revenge. एक ऐसा क्षण आता है कि मुझे बोर हो रहा है, आज मुझे एक्सरसाइज नहीं करनी, आज मुझे जिम नहीं जाना है। अगर ऐसा विचार आया तो वापस अपना चेहरा देखो और याद करो कि हेलो Revenge, खड़े हो जाओ, स्ट्रांग बनो। और नींद कैलकुलेटेड होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि नींद नहीं आनी चाहिए, नींद लाएंगे, टाइम टाइम पे सो जाएंगे, टाइम टाइम पे उठेंगे, स्वस्थ रहेंगे, अच्छा खाएंगे, अच्छा पिएंगे और चेहरा हमारा तेजस्वी होगा। That is the right revenge. पढ़ेंगे, लिखेंगे, आगे बढ़ेंगे, हमारा हर महीने का इनकम 1 करोड़ होगा। That is the right revenge. छोटे मोटे खेल खेलने हैं तो प्लीज़ चैनल से चले जाइए और मुझसे मेरे चैनल पे प्लीज़ फिर से मत आइए, है ना। बच्चों के साथ हम खेलते भी नहीं। अगर आपको बड़ा होना है तो यहाँ पे रहिए। हर बार मैं आपको कुछ नया सिखाऊंगी और स्ट्रॉन्ग चैलेंजेस लेंगे हम और अगले साल आगे बढ़ेंगे, मतलब अगले हफ्ते और चीज़ें सीखेंगे। कोई क्वेश्चंस हैं आप लोगों को? Thank you very much. So अब हम Yes, so eleventh of, अब हमने आज क्या सीखा? Revenge लेना सीखा। क्या आपको अच्छा लगा Revenge? हाँ बोलिए, अगर अच्छा लगा तो बोलिए yes we loved taking revenge, और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है Revenge लेकर, शांति की अनुभूति हो रही है Revenge लेकर। अगले हफ्ते eleventh of April Tuesday 9:30 YouTube live पे हम सीखेंगे how to be jealous. हम किस तरह से जेलस फील करेंगे या जेलस कैसे होना है in real sense. How to be jealous is what we are going to learn. So how many of you all want to be a part of jealousy? ठीक, welcome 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 all. अगले हफ्ते जेलसी सीखेंगे और हम और एवरी थर्सडे हम Akashic record reading with angel card reading माँ लक्ष्मी माँ सरस्वती के साथ एंजल कार्ड रीडिंग भी करते हैं रात को साढ़े नौ बजे यूट्यूब लाइव चैनल पे Godslove spiritualfoundation पे। तो it is my humble request, आप ज़रूर से आए अपने क्वेश्चंस लेके, एक दो क्वेश्चंस लेके आ जाइए और एक बहुत ही अच्छी तरह से अपनी लाइफ में अच्छा मार्गदर्शन पाएँ। ये एक फ्री सेशन है। It is my humble request, ये जो, अ, सेशन है उसकी लिंक जो दी गई है उसको बहुत सारे लोगों के साथ शेयर करें ताकि हम किसी और की, अ, लाइफ में, हम किसी और की लाइफ में अच्छा योगदान दे पाएँ। अच्छा फील भी करेंगे जब हमने अच्छा योगदान दिया है, है ना। So every Thursday 9:30 YouTube live पे Godslove spiritualfoundation पे Akashic record reading with angel card reading of माँ लक्ष्मी एंड माँ सरस्वती। Thank you. Nisha ji कह रही है Thank you दी। अम, अर्चना जी कह रही है नीरव शांति की अनुभूति हो रही है। डॉक्टर मंडल कह रही है Thank you ma'am. Hema ji कह रही है यस। नीलम शाह जी कह रही है yes I love your way, thank you very much. और हेमा जी कह रही है मी प्लीज़। और डॉक्टर तन्मय कह रही है वाओ, डॉक्टर तन्मय कह रहे हैं wow, jealousy is biggest drive force for success.
Very nice doctor Tanmay, I really like your attitude, love you. Hema ji कह रही है I will love to be a part of jealousy, very nice. Nisha ji कह रही है मैं भी जेलस होंगी। <laughs> रीना जी कह रही है Thank you. Reyansh Kapadia कह रहे हैं thank you, thank you baby, love you. हाँ, और uh, uh, नीलम जी कह रही है Thank you दी। रूपी जी कह रही है Thank you the, thank you दी। Aatma Namaste, love you the, good night ma'am. <laughs> Doctor कह रहे हैं बाय बाय, अब बहुत हो चुका। ठीक, so thank you, thank you, thank you. Next जो सैटरडे है उसके लिए हमने अभी तक कोई प्लान ऑफ एक्शन नहीं लिया है, पर मेरे मन में ये विचार आ रहा है because next Saturday जो है वो है फाइनेंशियल फ्रीडम। सो मैं, मेरे मन का जो विचार है वो मैं आपको बता रही हूँ। मैं सोच रही हूँ, um, let us talk about investments, है ना? एस आई पी, ओपा ई, आ आ ई, ई ई यू, नहीं, उससे भी पहले वाली जो हमारे बंधन हैं। Eighth of April this Saturday financial freedom के, अ, सेशन में हम हमारे अंदर के जो बंधन हैं इन्वेस्टमेंट्स को लेके, और ज़्यादातर इन्वेस्टमेंट्स को लेके जो लेडीज़ हैं उनके बहुत ही कटु और बहुत ही, अ, स्ट्रॉन्ग बंधन होते हैं कि हम ऐसे कैसे इन्वेस्ट करें, हमें कुछ आता नहीं है, ये वो वगैरह वगैरह। हम उसके ऊपर ये सैटरडे को काम करेंगे। यूट्यूब लाइव पे 9:30, um, Indian Standard Time we are going to work on women जो सोच रही हैं कि इन्वेस्टमेंट करना बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट टॉपिक है, राइट? सो हम इसके ऊपर बहुत लेवल पे काम करेंगे और ये एक हीलिंग वीडियो भी होगा, हीलिंग सेशन भी होगा। सो, अ, सैटरडे को 9:30 यूट्यूब लाइव पे हम इन्वेस्टमेंट के बारे में सीखेंगे और साथ-साथ में Godslove healing भी करेंगे, और तब हम हमारे अंदर के जो भी बंधन है फाइनेंसेस को लेके, इन्वेस्टमेंट को लेके, फाइनेंशियल फ्रीडम को लेके, उन सब को हम तोड़ेंगे। तो प्लीज़ आप be a part of it. और बहुत सारे, अ, आपकी गर्लफ्रेंड्स हैं, बॉयफ्रेंड्स हैं, जो भी फ्रेंड्स हैं, बच्चे हैं आपके घर के अंदर, सबको ये पार्टिसिपेट करवाइए ये सेशन में, सो that उनकी अभी से ही उनके लाइफ में, उनके मन में, उनके भाव में जो इन्वेस्टमेंट को लेके बंधन हैं, जो फाइनेंसेस को लेके बंधन हैं, ब्लॉकेजेस हो गए हैं, उनको हम तोड़ेंगे। Thank you, thank you, thank you. Aatma Namaste. Thank you.
Very nice, thank you very much. So फिर मिलते हैं। Thank you, bye bye, take care, Shaba खैर, बाय बाय।